28 मार्च वो तारीख जब मुख्तार अंसारी की वो खबर आई कि उन्हें हार्ट अटैक आया है। हार्ट अटैक के बाद बांदा मेडिकल कॉलेज में उनकी मौत हो गई। और उस वक्त आपने ये खबरें भी सुनी होगी कि उनके बेटे अब्बास अंसारी जो कासगंज जेल में बंद हैं, उनके जनाजे में शामिल होना चाहते थे, लेकिन लखनऊ कोर्ट से उन्हें झटका लगा, वो उनके जनाजे में शामिल नहीं हो पाए। तुरंत उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में ये अर्जी दाखिल की कि वो अब अपने पिता के फ़ातिहा पर आना चाहते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर अब्बास अंसारी जो कासगंज जेल में बंद है, उन्हें सशर्त जो है इजाजत दे दी है कि वो अपने परिवार वालों से भी मुलाकात कर सकते हैं और मुख्तार अंसारी जो उनके पिता हैं उनकी कब्र पर जाकर फ़ातिहा भी पढ़ सकते हैं। अब कुछ शर्तें हैं जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से रखी गई हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने जो दलीलें रखी हैं उन पर जस्टिस सूर्यकांत की तरफ से ये कहा गया है कि कानून व्यवस्था का जो मैटर है, लॉ एंड ऑर्डर का जो मैटर है, वो स्टेट गवर्नमेंट का है। अब कानून व्यवस्था बिगड़े ना, इसको सुनिश्चित जो है वो राज्य सरकार को करना है, क्योंकि यही दलील जो है राज्य सरकार की तरफ से दी गई थी। उनकी तरफ से कहा गया था कि चित्रकूट से उन्हें इसीलिए कासगंज शिफ्ट किया गया है क्योंकि कानून व्यवस्था ना बिगड़े, ये स्थिति पैदा ना हो, इसीलिए सुनिश्चित करने के लिए उन्हें कासगंज जेल यानी कि अब्बास अंसारी को कासगंज जेल में रखा गया। अब वो जनाजे में शामिल नहीं हुए हैं, लेकिन कल वो फ़ातिहा पढ़ने के लिए अपने परिवार वालों के साथ आ, मुख्तार अंसारी की कब्र पर जा सकते हैं। आज लगभग पाँच बजे के बाद जो है तमाम प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। उन्हें कासगंज जेल से गाजीपुर शिफ्ट किया जाएगा। एक और शर्त जो है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये रखी गई है कि वो लॉकअप में ही रहेंगे, यानी कि वो यहाँ से कासगंज जेल से शिफ्ट होंगे लेकिन गाजीपुर लॉकअप पर जाएंगे। कल जब वो फ़ातिहा पढ़ने जाएंगे आ, मुख्तार अंसारी की कब्र में, उसके बाद भी वो गाजीपुर लॉकअप में ही उन्हें रखा जाएगा। वो अपने घर नहीं जा सकते हैं, किसी कार्यक्रम में शामिल नहीं हो सकते हैं, किसी से मुलाकात नहीं कर सकते हैं, मीटिंग नहीं कर सकते हैं और ना ही कोई भी बयानबाजी मीडिया में वो कर सकते हैं, मीडिया से वो रूबरू हो सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ये सख्त दिशा निर्देश दिए हैं। इसके अलावा 10 तारीख को फ़ातिहा पढ़ सकते हैं वो, 11 और 12 तारीख को उनके परिवार वाले उनसे मुलाकात कर सकते हैं, लेकिन गाजीपुर लॉकअप में ही। तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सशर्त जो है आज अब्बास अंसारी को ये बड़ी राहत दी है कि कल वो अपने पिता की कब्र पर फ़ातिहा पढ़ सकते हैं, यानी कि 10 तारीख को, बुधवार को, 11 और 12 तारीख को, क्योंकि गाजीपुर ही मुख्तार अंसारी का पैतृक गांव है, पैतृक घर है, वहीं पर उनकी कब्र जो है वो बनाई गई है। और ऐसे में अब अब्बास अब्बास अंसारी जो है कल फ़ातिहा पढ़ने जा सकते हैं। 11 और 12 तारीख को उनके जो परिवार वाले हैं गाजीपुर लॉकअप में उनसे मुलाकात कर सकते हैं, लेकिन वो कोई भी इसके अलावा मीटिंग नहीं कर सकते, क्योंकि आपको पता है कि किस तरीके से मुख्तार अंसारी का जो परिवार है पॉलिटिकली कितना मायने रखता है, ना सिर्फ गाजीपुर लेकिन पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई ऐसे शहर हैं जहां पर उनका प्रभाव बहुत ज़्यादा है और यही वजह है कि जब मुख्तार अंसारी की मौत हुई उसके बाद से सियासत भी उनकी मौत पर गरमा गई है। लेकिन अब अब्बास अंसारी को सुप्रीम कोर्ट से राहत, कल वो अपने पिता की कब्र पर फ़ातिहा पढ़ने जा सकते हैं।